तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा मेंस कबड्डी लीग है, इसका भाई जो आज के दिन का लास्ट मैच और टूर्नामेंट का पंद्रहवां मैच जो कि खेला जाएगा जिंजा केसी वर्सेज रैंडम फाइटर्स के बीच में। अब यहाँ पर जिंजा केसी की बात करें तो ये इस सीज़न एक नई टीम ऐड हुई है, इन्होंने भी यहाँ पर भाई अभी एक दो मैच खेल लिए इस सीज़न में। वहीं अगर बात करें रैंडम फाइटर्स तो ये भाई तीनों सीज़न खेलने वाली टीम है और भाई मतलब जो लास्ट सीज़न था वो ठीक ठाक था, उससे पहले वाला सीज़न अच्छा था इनका, लेकिन ये वाला सीज़न भी इन्होंने शुरुआत काफ़ी अच्छी कर दी है। अब यहाँ पर अगर बात करें तो इस मैच की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, बस आपको वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देखना है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट मेरे भाई, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये 20 लाख रुपए की ग्रैंड लीग लगी हुई है ना, इसके लिए मैं आपको 6 ग्रैंड लीग की टीम प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में, वहां पर ही आपको भाई टेलीग्राम चैनल पर ही 6 जीएल की टीम मिलेंगी। अभी मैं आपको टीम क्यों प्रोवाइड नहीं करवा सकता वो भी बता देता हूँ, क्योंकि भाई अभी यहाँ पर देखिए हमारे पास दोनों टीम्स की starting 7 या लाइनअप्स नहीं है, और जब तक लाइनअप्स नहीं है तो भाई मैं आपको टीम प्रोवाइड करवाऊंगा तो भी भाई हो सकता है उनमें एक या दो प्लेयर ना खेलते नजर आए और वो टीम आपके कुछ काम ना आए, तो इसीलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। After starting 7 after lineups आपको टेलीग्राम चैनल पर 6 ग्रैंड लीग टीम इस कॉन्टेस्ट के लिए मिलेंगी। अभी इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग की टीम बना के दिखाऊंगा, इसके अलावा बताऊंगा कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट रहेंगे, कौन से प्लेयर आपको जीएल मिनी जीएल विन करवाएंगे, सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। बस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट यार, एक लाइक नहीं किया ना अगर अभी तक आपने वीडियो को, तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा। अब चलिए भाई बात करते हैं दोनों टीम्स के यहाँ पर भाई प्लेयर्स के बारे में, लेकिन मैच ये काफ़ी टक्कर का रहेगा, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो चीज़ और सुन लीजिए। यहाँ पर भाई दोनों टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखेंगे, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर पॉइंट्स टेबल पर लेकर चलते हैं। रैंडम फाइटर्स की बात करेंगे, दो मैच खेले, एक मैच जीता, एक मैच आ रहा है। स्कोर डिफरेंस की बात करोगे तो प्लस सिक्सटी सिक्स का इनका स्कोर डिफरेंस है। वहीं अगर यहाँ पर भाई बात करोगे जिंजा केसी की, नंबर सात पर आपको ये दिखेंगे, दो मैच इन्होंने खेले, एक मैच जीता, एक मैच आ रहे हैं। स्कोर डिफरेंस की बात करोगे तो प्लस सॉरी माइनस नाइन का इनका स्कोर डिफरेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हो, एक मिनट भाई यहाँ से यार, यहाँ से आप देख सकते हो भाई माइनस नाइन का इनका स्कोर डिफरेंस है। और ये इनकी अगर बात करें तो देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए वो क्या है कि यहाँ पर है ना दोनों ही टीम्स ने दो दो मैच खेले और एक एक मैच जीते हैं, एक एक मैच आ रहे हैं। तो यहाँ पर आप मान सकते हो कि एक टक्कर का मुकाबला रहेगा। हालांकि एक्सपीरियंस प्लेयर के बेस पर, साथ ही साथ जो इनकी परफॉर्मेंस अभी तक आई है प्लेयर्स की उनके बेस पर आप थोड़ा सा फेवर कर सकते हो रैंडम फाइटर्स की तरफ। अब चलिए भाई बात करते हैं दोनों टीम्स की स्टार्टिंग 7 को लेकर। यहाँ से अगर बात करें तो सबसे पहले जिंजा केसी की बात करेंगे। एच मबोबो पहले मैच में भाई मैंने इसे वीसी दिया था और यहाँ पर ये कंप्लीटली फ्लॉप रहा था। दूसरे मैच में लोग बाग ने इन्हें कुछ नहीं दिया, मैंने इन्हें कैप्टन दे दिया और वन साइडेड विनिंग आपके भाई ने करवा दी। 28 टच पॉइंट निकाले, एक टैकल करके दिया, एक बोनस करके दिया। टोटल भाई बंदे ने 30 पॉइंट हमें निकाल कर दे दिए थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा होते हैं हमारे लिए, मतलब बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस हो गई थी इनकी तरफ से। एफ कसोमा की बात करें भाई, पहले मैच में ठीक परफॉर्मेंस थी, 3 टैकल किए। दूसरे मैच में गजब परफॉर्मेंस किए, 6 टैकल किए, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस थी। 100% हमारी टीम में रहेंगे और मस्ट पिक आपके लिए भी होने चाहिए, बहुत ही शानदार प्लेयर है। लेकिन जो एक चीज़ है, एफ कसोमा एक कंडीशन पर फ्लॉप हो सकते हैं, वो मैं आपको टीम बनाते टाइम बताने वाला हूं, क्योंकि उस टाइम है ना दोनों टीम्स के प्लेयर मैं यहाँ पर निकाल लूंगा। अभी यहाँ पर सिर्फ आपको जिंजा केसी के नजर आ रहे हैं, सामने वाली टीम के पास कुछ एक ऐसा रेडर है जो भाई किसी भी मतलब डिफेंडर को चारों खाने चित कर सकता है। तो उस कंडीशन में भाई यहाँ पर अगर वो सुपर डुपर हिट चल गया ना, तो उस कंडीशन में भाई यहाँ पर आपको जो एफ कसोमा ये फ्लॉप होते दिख सकते हैं। इसके अलावा भाई और कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर है नहीं जिन्हें आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो एम ओडुला अभी तक खेला नहीं, अगर खेलता है तो जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। एन क्विक रीजा की बात करें तो भाई पहले मैच में एवरेज परफॉर्मेंस थी, 2 टच पॉइंट एक टैकल किया। दूसरे मैच में बंदे ने कमाल कर दिया, 4 टच पॉइंट और 5 टैकल करके दिए, बहुत ही शानदार प्लेयर है, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो अगर आप रखना चाहो तो। वहीं अगर बात करें एस मुटेबी की, एस मुटेबी ने पहले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, 12 टच पॉइंट 2 टैकल पॉइंट निकाले, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस। दूसरे मैच की बात करें तो वहां पर थोड़े से एवरेज नजर आए, सिर्फ एक बोनस निकाल पाए थे, बाकी ज़्यादा कुछ इनका यूज नहीं किया गया टीम में। वहीं अगर बात करें भाई टी कईवा की, तो टी कईवा को आप अपनी टीम में रख सकते हो, स्मॉल लीग में रख सकते हो, इवन जीएल मिनी जीएल में भी आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। बहुत ही शानदार प्लेयर है। लास्ट मैच जो खेला उसमें भाई 2 टच पॉइंट 4 टैकल किए, बहुत ही शानदार प्लेयर, मतलब आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक साबित हो सकता है, एज ए डिफरेंशियल पिक्स भी आपके लिए काम कर सकता है, चाहो तो आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। अब अगर बात करें भाई सामने वाली टीम की, जहां से मैं 4 या 5 प्लेयर लेकर जाऊंगा, वो कौन सी टीम है, वो है भाई यहाँ पर टीम रैंडम फाइटर्स की। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है, बी क्यूबुडे, मास्टर पिक रहेगा। लास्ट मैच में हालांकि फ्लॉप रहा बट पहले मैच में भाई यहाँ पर आप देख सकते हो 7 टैकल 2 टच पॉइंट, बेहतरीन परफॉर्मेंस, 100% आपकी टीम में रहेगा। जी गायम भाई बात करें जीएल मिनी जीएल में आप इन्हें अपनी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। इवन स्मॉल लीग में आप चाहो तो आप इन्हें, मतलब अगर खेलता है तो स्मॉल लीग में भी आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो, बट जीएल मिनी जीएल में तो 100% आप इन्हें रखना ही रखना। जे बबोसा की बात करें, पहले मैच में भाई कमाल करके आए थे, मतलब पूरे यहाँ पर इनकी टीम ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी थी। हालांकि इन्होंने ज़्यादा कुछ कमाल नहीं किया बट टीम ने काफ़ी अच्छा किया था। और टीम ने सामने वाली टीम को ऑल आउट किया था तभी इन्हें पॉइंट भी मिल गए थे। अब यहाँ से पी बुकेन्या की बात करें तो अगेन आपके लिए जीएल मिनी जीएल में इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्मॉल लीग में इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। आर तुवालसे की बात करें अगेन भाई आपके लिए जीएल मिनी जीएल में प्लस स्मॉल लीग में as a trump card pick काम आ सकते हैं। बाकी मैं ये नहीं बोलूंगा हंड्रेड परसेंट आपने ट्राई कीजिएगा। के बेकामू की बात करें पहले मैच में भाई कमाल करके आ रहे हैं, बंदा दस पॉइंट पूरे निकाल कर आ रहा है रेड में, यानी कि सुपर टेन कंप्लीट करके आ रहा है। वहीं अगर बात करें दूसरा मैच इन्होंने खेला नहीं, अदरवाइज वहाँ भी इंपॉर्टेंट रहता। यहाँ से अगर बात करें तो आर ओकुरट लगातार दो मैच में अच्छी खासी परफॉर्मेंस के बाद डब्ल्यू स्टीवन की बात करेंगे, यहाँ पर इन्होंने भाई दोनों मैचेस में झंडे गाड़ रखे। पहले मैच में इकतीस टच पॉइंट आठ बोनस पॉइंट निकाले, दूसरे मैच में भाई यहाँ पर पच्चीस टच पॉइंट और दो बोनस पॉइंट प्लस दो टैकल भी करके आपको दे दिए थे। तो बहुत ही शानदार प्लेयर रहेंगे, हंड्रेड परसेंट आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। बाकी चलिए टीम बना के आपको दिखा देते हैं। अगेन मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा, फाइनल टीम आफ्टर लाइनअप से मैं आपको दे पाऊंगा। अभी मैं आपको बिल्कुल भी ये नहीं बोल रहा कि यही हमारी फाइनल टीम है। अगर फिर भी भाई आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन ना करके यहीं पे आप फाइनल टीम ढूंढोगे तो उसमें आपकी गलती है ना कि मेरी। बाद में आके मेरे को कमेंट में ये मत बोलना कि भाई आपकी टीम में एक प्लेयर नहीं खेल रहा था, दो प्लेयर नहीं खेल रहा था। मैं बार बार बोल रहा हूँ टेलीग्राम पर फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा। यहाँ से अगर बात करें तो भाई एच मबोबो लास्ट मैच में यहाँ पर आप देख सकते हो रेडिंग डिफेंस दोनों में अच्छा काम किया। यहाँ से अगर बात करें डब्ल्यू स्टीवन एच मबोबो आर ओकुरट। अब यहाँ से मैं आपको बताने वाला था एफ कसोमा के बारे में, तो एच मबोबो सॉरी भाई यहाँ से डब्ल्यू स्टीवन एक ऐसा प्लेयर है जो रेडिंग में भाई लास्ट सीजन से और अब तक बहुत ही खतरनाक खतरनाक मैचेस में पॉइंट्स निकालते हुए आया। उस कंडीशन भाई एफ कसोमा का इनके सामने टिक पाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, तो उस कंडीशन में अगर आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सको तो आप ले लीजिएगा। अदरवाइज अगर आप ट्रम्प कार्ड पिक के तौर पर ट्राई कर रहे हो तो आप इन्हें ट्राई भी कर सकते हो। आपको क्या कॉम्बिनेशन ट्राई करना है, आप जिस मैच में एफ कसोमा को ले रहे हो उसे उसमें मतलब जिस टीम में आप इसे ले रहे हो जीएल में, उस टीम में आप इन्हें वीसी दे दीजिएगा और सामने से डब्ल्यू स्टीवन को ड्रॉप कर दीजिएगा। ये काम आप कर सकते हो, क्योंकि अगर ये सुपर डुपर हिट हुए ना तो ऊपर से डब्ल्यू स्टीवन फ्लॉप होगा ही होगा, और अगर डब्ल्यू स्टीवन फ्लॉप को कैप्टन दे रहे हो तो उस टीम में आप इन्हें अपनी टीम से ड्रॉप कर दीजिएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको, ये जो कॉम्बिनेशन है ये आपको ट्राई करने हैं। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो यहाँ से भाई एन क्यूग्रिजा को मैं अपनी टीम में रखूंगा। इसके अलावा के एक बेकामू को अपनी टीम में रखूंगा। अगर के बेकामू नहीं खेलता तो आर तुवालसे को अपनी टीम में रखूंगा, बट अभी के लिए मैं के बेकामू को ही अपनी टीम में रख रहा हूँ। यहाँ से अगर बात करें तो एस मोटेबी बी क्यूबिडो दोनों मस्ट पिक रहेंगे, हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रहने से। ठीक है, की बात करें अगेन अगर आप चाहो तो आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। लास्ट मैच में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिया। अगर आप इन्हें रखते हो तो फिर भाई आपको यहाँ से के बेकामू या फिर भाई और किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा, लेकिन मैं अभी के लिए यहाँ से यार के बेकामू के साथ ही जाना चाहूँगा। सी वी सी की बात कर लेते हैं, नो डाउट भाई यहाँ पर कैप्टनसी जो है वो डब्ल्यू स्टीवन के साथ जाएगी। वीसी की अगर बात करें तो आधी सी दुनिया इन्हें वीसी बना के आएगी रिचर्ड ओकरेट को, लेकिन मेरे जो वीसी रहेंगे वो यहाँ से रहने वाले अभी के लिए एच मबोबो। हाँ हो सकता है मैं फाइनल वीसी या तो ओकरेट को दे दूं या फिर यहाँ से भाई अगर बात करें तो मैं बेंजामिन किबुडे को भी दे दूं। और यहाँ पर ओकरेट के चलने के चांसेस काफ़ी हाई है क्योंकि सामने वाली टीम में इतने बड़े और इतने कुछ मतलब पुराने रिकॉर्ड्स वाले रेडर्स नहीं है जो मतलब इनके सामने से ईजिली पॉइंट निकाल पाए। ऐसे रेडर्स काफ़ी कम है सामने वाली टीम में, तो इन्हें मतलब काफ़ी अच्छे खासे पॉइंट मिल जाएंगे अगर भाई मैच यहाँ पर नॉर्मल तरीके से होता है और बिना फिक्सिंग के होता है, तो उस कंडीशन में ओकरेट आपके लिए एक अच्छे जीएल में कैप्टनसी के दावेदार रहेंगे। टीम प्रीव्यू की बात करें आपके सामने ऑलमोस्ट फाइनल टीम है। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।